Hello everyone, welcome back to online study zone. आज हम इस video में लेकर आए हैं लूसेंट सब्जेक्टिव बुक के पेज नंबर 29 से लेकर के 33 का एमसीक्यू टेस्ट। आई होप कि फ्रेंड्स आप लोगों ने अपना HomeWork कंप्लीट कर लिया होगा। कल मैंने HomeWork video में नहीं बताया था, कल मैंने आपको कमेंट पिन कर दिया था। आई होप कि आपने देख लिया होगा। तो आज हम इस video में बात करेंगे 29 से लेकर के 33 पेज नंबर तक। तो अगर आपने पढ़ रखा है तो बहुत अच्छी बात है, अदरवाइज़ पढ़ करके आइए तब video को देखिए। तो चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन बनता है कि 1526 में बाबर ने किस वंश के शासक को परास्त कर मुगल साम्राज्य की नींव डाली। इस प्रश्न का राइट आंसर बनेगा ऑप्शन बी, लोदी वंश का जो शासक था इब्राहिम लोदी, उसे परास्त कर 1526 ईस्वी में जो पानीपत का प्रथम युद्ध हुआ 21 अप्रैल 1526 को इब्राहिम लोदी और बाबर के बीच, जिसमें बाबर विजयी रहा। तो इसी युद्ध में इब्राहिम लोदी को पराजित करने के पश्चात मुगल वंश का नींव पड़ा। पानीपत का प्रथम युद्ध कब हुआ? पानीपत का प्रथम युद्ध अभी जस्ट बताया पंद्रह सॉरी इक्कीस अप्रैल पंद्रह सौ छब्बीस, इक्कीस अप्रैल पंद्रह सौ छब्बीस यानी ऑप्शन हम बी को टिक करेंगे। थर्ड क्वेश्चन, बाबर ने प्रसिद्ध तुगलमा जो नीति का प्रयोग है, तुगलमा युद्ध नीति का प्रयोग सर्वप्रथम किस युद्ध में किया था? बाबर ने पानीपत के प्रथम युद्ध में पहली बार तुगलमा युद्ध नीति का प्रयोग किया एवं तोपखाने का प्रयोग किया था। तो सही आंसर ऑप्शन हम सी को टिक करेंगे, ध्यान रखिएगा। और इसमें दो निशानेबाज थे जिनका नाम क्या था, उस्ताद अली और मुस्तफ़ा, ये ध्यान रखिएगा, उस्ताद अली एवं मुस्तफ़ा। नेक्स्ट वन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है कि किस युद्ध में जीतने के उपरांत बाबर ने खजाने की मुख अमीरों, सगे संबंधियों आदि के लिए खोल दिया और इस उदारता के कारण उसे कलंदर की उपाधि मिली। तो बताइए कलंदर की उपाधि उसे कब मिली थी? तो यहाँ पे सही आंसर क्या बनेगा? Right answer will be option A, Panipat के प्रथम युद्ध को जीतने के बाद ही। ठीक है, यहाँ पे सही आंसर बनेगा ऑप्शन ए। अच्छा, खानवा के युद्ध में बाबर ने राणा संगा को जो पराजित किया था उसमें एक नारा दिया था, उसका नाम क्या था? जिहाद का नारा दिया था। ठीक है, जिहाद का नारा। और इसी युद्ध में जीतने के बाद, विजय के बाद उसने गाजी की उपाधि भी धारण की थी। ध्यान रखिएगा, खानवा के युद्ध को जीतने के बाद। गुजरात विजय की यादगार में अकबर ने किसका निर्माण कराया? गुजरात विजय की यादगार में अकबर ने बुलंद दरवाज़ा का निर्माण कराया था, बुलंद दरवाज़ा। अच्छा, कल की video में हम लोगों ने डिस्कस किया था कि अकबर ने गुजरात को कब मुगल साम्राज्य में मिलाया था। नीचे कमेंट करके बताइएगा, अकबर ने गुजरात को कब मुगल सम्राट में मिलाया था, मुगल साम्राज्य में मिलाया था, नीचे कमेंट करके बताना। आईने अकबरी एक महान ऐतिहासिक कृति निम्नलिखित में से किसके द्वारा लिखी गई है? आईने अकबरी, आईने अकबरी लिखा गया अबुल फजल के द्वारा, ऑप्शन ए अबुल फजल। पानीपत की दूसरी लड़ाई 5 अप्रैल 1556, 5 अप्रैल 1556 में किसके किसके बीच हुई थी? पानीपत का दूसरा युद्ध अकबर और हेमू के बीच, अकबर और हेमू के बीच। दीन इलाही नामक नया धर्म किसके द्वारा शुरू किया गया था? दीन इलाही नामक नया धर्म किसके द्वारा शुरू किया गया था?
तो यहाँ पे सही आंसर क्या बनेगा? ऑप्शन हम सी को टिक करेंगे, अकबर के द्वारा। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ से दो प्रश्न पूछे जाते हैं। एक तो दीन इलाही की स्थापना, ठीक है, दीन इलाही की स्थापना कब हुई थी? दीन इलाही की स्थापना पंद्रह सौ बयासी ईस्वी में किया गया था। लेकिन अगर आपसे पूछे कि इसकी शुरुआत कब की गई, इलाही संवत की जो शुरुआत है, यानी कि जो दीन इलाही है इसकी शुरुआत की गई, तो ये पंद्रह सौ तिरासी में की गई थी। इलाही संवत की स्टार्टिंग कह सकते हैं, ये पंद्रह सौ तिरासी में हुआ था। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट वन है कि सती प्रथा का भर्त्सना करने वाला मुगल सम्राट कौन था? सती प्रथा का भर्त्सना करने वाला मुगल सम्राट, सही मायने में अगर हम बात करें तो राइट आंसर बनेगा option C Akbar. Akbar option C. किसने अकबर को जिले इलाही यानी खुदा की परछाई एवं फर ए हिंदी, खुदा से निकलने वाली रोशनी कहा है? किसने कहा है? तो ये अबुल फजल ने कहा है, ऑप्शन ए अबुल फजल, जिनको तोते हिंद के नाम से भी जाना गया। निम्न में से किस शासक का काल संगमरमर का काल कहा जा, कहा जाता है या फिर कहलाता है? संगमरमर का काल कहा जाता है, शाहजहाँ के काल को कहा जाता है, ऑप्शन बी। और इनके समय को स्थापत्य कला का स्वर्ण युग के नाम से भी जाना गया। किस युद्ध से भारत में मुगल राज्य की नींव पड़ी थी? तो मुगल राज्य की नींव भारत में पड़ी थी पानीपत के प्रथम युद्ध के बाद में, तो यानी सही आंसर होगा ऑप्शन सी। मुगल चित्रकारी किसके शासनकाल में प्रकाष्ठा या फिर चरमोत्कर्ष पर पहुंचे थे? मुगल चित्रकारी जो है वो प्रकाष्ठा चरमोत्कर्ष पर पहुंची थी, हाई लेवल पर था जहांगीर के समय में, ऑप्शन सी जहांगीर के समय में। निम्नलिखित में से किसने अकबर की जीवन कथा लिखी है? अकबर की जीवन कथा किसने लिखा था? तो यहाँ पे सही आंसर बनेगा, right answer will be option A Abul Fazl. ठीक है, अबुल फजल ने अकबर की जीवन कथा को लिखा है, ए को टिक करेंगे। अगला पॉइंट्स, किस मुगल शासक ने भारत की वनस्पतियों और प्राणी जगत, ऋतुओं और फलों के विशद विवरण अपनी डायरी में दिया है? डायरी में दिया है किसने? तो बाबर बिल्कुल सही होगा, ऑप्शन सी। चलिए अगला क्वेश्चन, अकबर द्वारा बनाई गई कौन सी इमारत का नक्शा बौद्ध विहार की तरह, बौद्ध विहार की तरह? पंचमहल। ठीक है, पंचमहल ऑप्शन ए होगा करेक्ट आंसर। क्वेश्चन बनता है कि औरंगजेब ने दक्षिण में जिन दो राज्यों को विजित किया था वह कौन से थे? औरंगजेब ने दक्षिण में दो राज्यों को विजित किया, बीजापुर और गोलकुंडा। बीजापुर और गोलकुंडा, यहाँ पे सही आंसर बनेगा ऑप्शन सी। प्रसिद्ध तानसेन जो थे उनका मकबरा कहाँ स्थित है? प्रसिद्ध तानसेन का मकबरा कहाँ स्थित है? तो ध्यान रहेगा प्रसिद्ध तानसेन का मकबरा ग्वालियर में पड़ता है। अच्छा, ऊपर में जो क्वेश्चन हम लोगों ने देखा था, औरंगजेब ने बीजापुर और गोलकुंडा को जीता था, तो बीजापुर को सोलह सौ पिचासी में, जबकि गोलकुंडा को सोलह सौ सतासी में, ये पॉइंट्स याद रखेंगे। दो आपको डेट याद रखना है, पचासी और सतासी।
अगला पॉइंट्स, किस सिख गुरु की मृत्यु के लिए औरंगजेब जिम्मेदार है? किस सिख गुरु के मृत्यु के लिए औरंगजेब जिम्मेदार है? आज इस पूरे वीडियो में आपको मुगल साम्राज्य से संबंधित क्वेश्चन देखने को मिलेगा। सिक्सटी प्लस एमसीक्यू हम लेकर आए हैं, तो बस अच्छे तरीके से अगर आपने पढ़ के आए होंगे मुगल साम्राज्य को तो काफ़ी क्वेश्चन यहाँ से अच्छा लगने वाला है। तो औरंगजेब जिम्मेदार थे, सही आंसर बनेगा ऑप्शन बी गुरु तेग बहादुर, जो कि गुरु के सिखों के नौवें गुरु थे ये गुरु तेग बहादुर, और गुरु गोविंद सिंह जी के ये पिताजी थे। शेरशाह की महानता का घोतक क्या है? शेरशाह की महानता का घोतक क्या है? प्रशासनिक सुधार। C will be right answer, प्रशासनिक सुधार। देखिए ध्यान दीजिएगा, शेरशाह की अगर हम बात करें तो शेरशाह के बचपन का नाम क्या था? फरीद खां, और ये सूरवंश का था, ये याद रखना है, ठीक है, सूरवंश का था। और इनके पिता हसन खां जो थे वो जौनपुर राज्य के अंतर्गत सासाराम के एक ज़मींदार थे, ये ध्यान रखिएगा। और इनको शेर खां की उपाधि किसने दी थी? तो मोहम्मद बहार खां लोहानी ने दिया था। क्यों? क्योंकि इन्होंने एक ही तलवार के वार में एक शेर को मार गिराया था, और इसी की बहादुरी को प्रसन्न होकर के बिहार के जो अफगान शासक सुल्तान थे, सुल्तान का नाम क्या मैंने बताया, मोहम्मद बहार खां लोहानी, इन्होंने इनको शेर खां की उपाधि दी थी, ठीक है। अगला क्वेश्चन, हुमायूं नामा किसने लिखा है? हुमायूं नामा के लेखक गुलबदन बेगम, ऑप्शन ए गुलबदन बेगम। अकबर के शासन में महाभारत का फारसी भाषा में अनुवाद किया गया था, वह किस नाम से जाना गया? फारसी भाषा में महाभारत का अनुवाद किया गया जिसको रजनामा के नाम से जाना गया, ऑप्शन बी रजनामा। किस मुगल सम्राट ने सैयद भाइयों को गिराया? सैयद भाइयों को गिराया था किसने? ऑप्शन डी मोहम्मद शाह, जिनको रंगीला बादशाह के नाम से जाना गया, डी। निम्नलिखित में से कौन अंतिम मुगल सम्राट थे? अंतिम मुगल सम्राट कौन हुए? अंतिम मुगल सम्राट बहादुर शाह द्वितीय या फिर बहादुर शाह जफर के नाम से जाना जाता है। C will be right answer. प्रसिद्ध मुस्लिम शासक शासिका चांद बीबी, जिसने बरार को अकबर को सौंपा था, निम्नलिखित में से किस राज्य से संबंधित है? चांद बीबी जिसने बरार को अकबर को सौंप दिया था और ये अहमदनगर से संबंध रखती थी। सी बिल्कुल सही आंसर होगा। अगला प्रश्न, मुगल प्रशासन व्यवस्था में मनसबदारी प्रणाली को किसने प्रारंभ किया? बताइए, मनसबदारी प्रणाली को किसने प्रारंभ किया? तो यहाँ पे सही आंसर क्या बनेगा? मनसबदारी प्रणाली को स्टार्ट किया गया था अकबर के द्वारा, ऑप्शन बी अकबर के द्वारा। बी को टिक करेंगे। अगला क्वेश्चन कि अपने काल का महान संगीतज्ञ तानसेन किसके दरबार में रहते थे? तानसेन किसके दरबार में रहते थे? तो तानसेन का संबंध हो जाता है अकबर के दरबार में ही रहते थे। और एक चीज़ मैं आपको बता दूं, अकबर ने तानसेन को एक उपाधि दी थी जिसका हम उपाधि का नाम कुछ इस तरह से रख सकते हैं, कंठाभरण वाणी विलास, ठीक है, कंठाभरण वाणी विलास की उपाधि अकबर ने तानसेन को दी थी, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट वन है कि मुगल काल का राज्य भाषा कौन सी थी? मुगल काल की राज्य भाषा कौन सी थी? फारसी, ठीक है, फारसी यहाँ पे बिल्कुल सही होगा। रामचरितमानस के लेखक तुलसीदास किसके शासनकाल में संबंधित हैं? तुलसीदास जो थे वो किसके समय में रहते थे, किसके शासनकाल से संबंधित थे? अकबर के दरबार से, ऑप्शन डी अकबर के दरबार से।
अकबर के शासनकाल में भू राजस्व सुधारों के लिए कौन उत्तरदायी था? भू राजस्व सुधारों के लिए कौन उत्तरदायी था? Todarmal, option B Todarmal. अच्छा, यहाँ से एक छोटा सा पॉइंट हम डिस्कस करते हैं। जैसे अकबर के संबंध में बहुत सारी महत्वपूर्ण कार्य उन्होंने किया था, जैसे दास प्रथा का अंत। दास प्रथा का अंत आपने पढ़ करके आए होंगे तो थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा। दास प्रथा का अंत जैसे मैं बोलूँगा आप डेट को सोचिएगा, ठीक है। दास प्रथा का अंत पंद्रह सौ बासठ में क्या, अकबर को हरम दल से मुक्ति कब मिली थी? बारह बासठ में, ठीक है, पंद्रह सौ बासठ में। तीर्थ यात्रा कर को समाप्त कब किया था? तो जल्दी से सोचिए, पंद्रह सौ तिरसठ ईस्वी में तीर्थ कर की यात्रा को समाप्त किया था। जजिया कर को कब समाप्त किया? जजिया कर को समाप्त किया पंद्रह सौ पंद्रह सौ चौंसठ में, ठीक है, जजिया कर को समाप्त किया पंद्रह सौ चौंसठ में। फतेहपुर सीकरी की स्थापना कब की गई थी? फतेहपुर सीकरी की स्थापना पंद्रह सौ इकहत्तर में, ये भी याद रखेंगे, ठीक है। और इबादत खाने की स्थापना कब हुआ? इबादत खाने की स्थापना पंद्रह सौ पचहत्तर में, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, पंद्रह सौ पचहत्तर में। इबादत खाने में जो सभी धर्मों के लोगों को प्रवेश की अनुमति कब मिली थी? तो तीन साल बाद, तीन साल बाद यानी पंद्रह सौ अठहत्तर में, ठीक है, पंद्रह सौ अठहत्तर में। उसके बाद अगर हम बात करें कि मजहर की घोषणा कब की? मजहर की घोषणा पंद्रह सौ उनासी में, पंद्रह सौ उनासी में। उसके बाद एक और इम्पॉर्टेंट आता है, दीन इलाही की स्थापना कब हुआ? तो दीन इलाही की स्थापना पंद्रह सौ बयासी में, दीन इलाही की स्थापना पंद्रह सौ बयासी में। और इलाही संवत को शुरुआत कब किया? पंद्रह सौ तिरासी में, पंद्रह सौ तिरासी में। इलाही संवत को सबसे पहले अपनाने वाले राजा कौन थे? राजा बीरबल, ठीक है, राजा बीरबल। तो ये सभी जो डेट आपने यहाँ पे देख रहा है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अक्सर क्वेश्चन पूछा जाता है, इन सभी को याद रखना है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन, अकबर द्वारा बनाए गए उपासना भवन पूजा गृह का नाम क्या था? पूजा गृह का नाम क्या था? इबादत खाना। इबादत खाना की स्थापना कब हुआ? पंद्रह सौ पचहत्तर, और सभी लोगों को खोला गया पंद्रह सौ अठहत्तर में। सुप्रसिद्ध तान संगीतज्ञ तानसेन और बैजू बावरा किसके शासनकाल में सुविख्यात थे? बैजू बावरा किसके शासनकाल में सुविख्यात थे? अकबर के समय में। C will be right answer, Akbar के समय में। राजा बीरबल को उपाधि किसे दी गई थी, यानी राजा बीरबल की उपाधि किसे दी गई थी? तो देखिए ऐसे भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि राजा बीरबल का वास्तविक नाम क्या था? तो महेश दास था, और इनको राजा की उपाधि दी गई थी, राजा बीरबल की उपाधि दी गई थी अकबर के द्वारा। तो यहाँ पे राइट आंसर बनेगा ऑप्शन ए। किस मुगल शासक का दो बार राज्याभिषेक हुआ? तो ध्यान रखिएगा यहाँ पे सही आंसर क्या बनेगा, दो बार राज्याभिषेक हुआ था औरंगजेब का। औरंगजेब का पहली बार जो राज्याभिषेक कराया गया वो इकतीस जुलाई सोलह सौ अंठावन को और दूसरा पंद्रह मई सोलह सौ उनसठ को, यानी दो बार इसने राज्याभिषेक कराया था, ठीक है। तो ये चीज़ आपको याद रखना है। नेक्स्ट वन क्या, क्या कह रहा है, किसने मुगल साम्राज्य की राजधानी को आगरा से दिल्ली स्थानांतरित किया? आगरा से दिल्ली स्थानांतरित किया कौन थे वो? शाहजहाँ थे, ऑप्शन डी शाहजहाँ।
अगला क्वेश्चन कि अकबर के युवावस्था में उसका संरक्षक कौन था? अकबर के युवावस्था में उसके संरक्षक कौन थे? बैरम खां, ऑप्शन डी बैरम खां। देखिए फ्रेंड्स, कल के लिए होमवर्क का क्या रहने वाला है आपका, तो लूसेंट सब्जेक्टिव पेज का पेज नंबर तैंतीस से लेकर के छत्तीस तक, और कल हम लोग का मध्यकालीन इतिहास वो भी कंप्लीट होगा, ठीक है, वो भी कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद मॉडर्न हिस्ट्री को कवर करेंगे। उसी तरह से हम लोग बहुत जल्द कोशिश करेंगे कि आपका ये लूसेंट बुक जो है बहुत अच्छे से तरीके से हम लोग कंप्लीट कर लें, लेकिन इसमें आपको साथ देना पड़ेगा हमारा, आपको सपोर्ट करना पड़ेगा ताकि आप रेगुलर पढ़ के रहो और यहाँ पे हम लोग वीडियो के थ्रू आपको एमसीक्यू प्रोवाइड करा सकें। तो जल्दी से जल्दी वीडियो को लाइक करिए, दोस्तों के साथ शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए ताकि हमें भी मोटिवेशन मिलती रहे। अगला क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित में से कौन सी आत्मकथा है? अच्छा, कल हमारे चैनल पे एक बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो आने वाला है, तो आप उस वीडियो को बिना देखे मिस नहीं करना, ज़रूर देखना है, काफ़ी अच्छा लगने वाला है, काफ़ी सोचने के बाद वो वीडियो बनाया जा रहा है, तो आप ज़रूर हमारे चैनल पे विजिट करिएगा। निम्नलिखित में से कौन सी आत्मकथा है, कौन सी जो कि आत्मकथा है, तो आत्मकथा मतलब वो खुद से लिखी गई थी बाबर के द्वारा, तुज़क ए बाबरी बाबर ने खुद लिखा था। राइट आंसर बनेगा ऑप्शन डी। कभी कभी पूछा जाता है कि तुज़क ए बाबरी किस भाषा में लिखा गया था, तो ये तुर्की भाषा में लिखा गया था, ये याद रखिएगा, तुर्की भाषा में। वर्ष पंद्रह सौ छब्बीस में लड़ी गई पानीपत की पहली लड़ाई में बाबर कौन पराजित हुआ, यानी बाबर से कौन पराजित हुआ? तो बाबर से पराजित हुआ था इब्राहिम लोदी, इब्राहिम लोदी। अकबर का राज्याभिषेक कहाँ हुआ था? अकबर का राज्याभिषेक कलानौर में हुआ, ऑप्शन ए कलानौर। गुरु अर्जुन देव किसके समकालीन थे? गुरु अर्जुन देव सिखों के ये पांचवें गुरु थे, ये याद रखिएगा, पांचवें गुरु थे। और ये किसके समकालीन थे? तो जहांगीर के समकालीन थे, जहांगीर के समकालीन थे, ऑप्शन बी। किस मुगल शासक को आलमगीर कहा गया? किस मुगल शासक को आलमगीर कहा गया? औरंगजेब को आलमगीर के नाम से जाना गया, ऑप्शन डी। सम्राट अकबर द्वारा किसको जरी कलम की उपाधि दी गई थी? ध्यान देंगे यहाँ पे राइट आंसर क्या बनेगा, ऑप्शन ए, यानी कि मोहम्मद हुसैन कश्मीरी को जरी कलम की उपाधि मिली थी, जबकि अब्दुल समद जो देख रहे हैं इनको श्री कलम की उपाधि दी गई थी। तो ये दोनों बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे याद रखना है। अगला पॉइंट कि हल्दी घाटी का युद्ध कब लड़ा गया? हल्दी घाटी का युद्ध कब लड़ा गया? पंद्रह सौ छिहत्तर, पंद्रह सौ छिहत्तर इसे ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन बनता है कि किसके समय में मलिक मोहम्मद जायसी ने पद्मावत की रचना की थी? मलिक मोहम्मद जायसी ने पद्मावत की रचना की थी किसके समय में? शेरशाह, ऑप्शन बी शेरशाह के समय में। किस मुगल शासक ने दो बार राज्याभिषेक किया, यानी दो बार शासन किया, सॉरी, किस मुगल शासक ने दो बार शासन किया? इसको समझ लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है। देखिए हुमायूं यहाँ पे राइट आंसर बनेगा, क्योंकि आपको पता है कि पंद्रह सौ उनचालीस और पंद्रह सौ चालीस में, पंद्रह सौ उनचालीस में आपका चौसा का युद्ध हुआ और पंद्रह सौ चालीस में कनौज या फिर बिलग्राम का युद्ध कह सकते हैं। इन दोनों युद्धों में पराजित होने के पश्चात ये आ, कह सकते हैं कि दिल्ली से अपना <laughs> छोड़ छाड़ करके भाग चुका था और पंद्रह वर्षों तक इधर उधर भटकने के बाद ये दोबारा पंद्रह सौ पचपन में आया हुआ था। पंद्रह सौ पचपन में आया, जो कि सरहिंद युद्ध में इसने सिकंदर, राजा सिकंदर को पराजित किया, पंजाब का जो शासक थे उनको पराजित किया और उसके बाद दिल्ली पर पुनः शासन किया। तो यहाँ पे कहने का मतलब ये हुआ कि ये दो बार शासन बना, एक तो पहले शासन थे और उसके बाद पंद्रह सौ पचपन में फिर से बना। तो राइट आंसर यहाँ पे बनेगा ऑप्शन बी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट वन है कि भारत में बीबी का मकबरा कहाँ स्थित है? भारत में बीबी का मकबरा कहाँ पर पड़ता है? औरंगाबाद में, ऑप्शन सी औरंगाबाद में, महाराष्ट्र वाला औरंगाबाद, ना कि बिहार वाला। ठीक है, नेक्स्ट वन क्या है, किसने चौसा की लड़ाई में हुमायूं को पराजित किया था? चौसा की लड़ाई में हुमायूं को पराजित किया था, कौन थे वो? शेरशाह थे। शेरशाह और हुमायूं के मध्य लड़ा गया था, ऑप्शन ए। हुमायूं का मकबरा कहाँ स्थित है? हुमायूं का मकबरा एच डी याद रखिएगा, इस वीडियो को भी आप देख रहे हैं एच डी में, तो यानी कि हुमायूं और दिल्ली, हुमायूं और दिल्ली, ऑप्शन ए। मुगल प्रशासन में मुहतसिब कौन थे? मुगल प्रशासन में मुहतसिब कौन थे? लोक आचरण अधिकारी को कहा जाता था मुहतसिब, C will be right answer. किस युद्ध को जीतने के बाद शेरशाह ने दिल्ली में अफगान सत्ता की स्थापना की थी? शेरशाह ने दिल्ली में अफगान सत्ता की स्थापना की थी। तो अंतिम रूप से इसने जीता था कौन? तो बिलग्राम का युद्ध। पंद्रह सौ चालीस में बिलग्राम युद्ध को जीतने के बाद हुमायूं फरार हो गया, भाग गया। उसके बाद ये कह सकते हैं दिल्ली में अफगान सत्ता की स्थापना की शेरशाह ने। अगला क्वेश्चन, शाहजहां ने निम्नलिखित में से किस शहर में मोती मस्जिद बनवाई थी? Right answer will be option C Agra. ठीक है, आगरा यहाँ पे करेक्ट होगा। किस मुगल बादशाह ने जजिया नामक कर को पुनः लगाया? जजिया कर को समाप्त कर दिया गया था अकबर के द्वारा पंद्रह सौ चौंसठ ईस्वी में, लेकिन पुनः इसने औरंगजेब ने जजिया कर को पुनः लगा दिया। तो राइट आंसर क्या होगा? Option C. अच्छा, जजिया क्या होता था? गैर मुस्लिम से ये कर लिया जाता था, ठीक है, गैर मुसलमानों से। अगला प्रश्न है, अकबर के शासनकाल में अमल गुजार नामक अधिकारी का कार्य क्या होता था? अमल गुजार नामक अधिकारी का कार्य क्या होता था? तो इनका कार्य होता था भू राजस्व का मूल्यांकन और संग्रहण करना, ऑप्शन बी। नेक्स्ट वन देखिए कि दिल्ली सॉरी शिवाजी ने मुगलों को किस संधि के द्वारा किलों को हस्तांतरित कर दिया? शिवाजी ने मुगलों को किस संधि के द्वारा किलों को हस्तांतरित कर दिया? पुरंदर की संधि के द्वारा। पुरंदर की संधि, ऑप्शन सी। पुरंदर की संधि हुई कब थी, ये आप नीचे कमेंट करके बताएंगे। दक्षिण में निम्नलिखित में से किसके शासन में मुगल साम्राज्य तमिल राज्य क्षेत्र तक फैला हुआ था? किसके शासनकाल में? तो औरंगजेब, ऑप्शन बी औरंगजेब के समय में। मुगल सत्ता की पुनर्स्थापना हुमायूं ने कब की? तो बस वही क्वेश्चन फिर से आपके सामने रखा गया। दोबारा इसने कब आया? तो पंद्रह सौ पचपन छप्पन में। तो यहाँ पे राइट आंसर बनेगा ऑप्शन बी। छप्पन में इसकी मृत्यु भी हो गई थी दीनपनाह नामक भवन में सीढ़ी से गिरने के पश्चात, आपको पता ही होगा। नेक्स्ट वन क्या है कि निम्नलिखित में से किस सुल्तान ने पहले हजरत आला की उपाधि अपनाई और बाद में सुल्तान के?
हजरत आला की उपाधि Sher Shah Suri, C will be right answer, Sher Shah Suri. Aurangzeb द्वारा चलाए गए जिहाद का अर्थ क्या है? औरंगजेब द्वारा चलाए गए जिहाद का अर्थ क्या था? Dar ul Islam, Darul Islam, B will be right answer. Next one है कि दिल्ली के लाल किले का निर्माण किसने कराया था? दिल्ली के लाल किले का निर्माण किसने कराया? शाहजहां, शाहजहां, ऑप्शन डी। हुमायूं द्वारा लड़े गए चार प्रमुख युद्धों की तिथि अनुसार सही क्रम कौन सा होगा? तो देखिए यहाँ पे अगर हम बात करें तो सबसे पहले जो दौरा यहाँ पे देख रहे हैं, एक्चुअली ये देवरा का युद्ध हुआ जो कि 1531 ईस्वी में लड़ा गया था, 1531 में हुमायूं के द्वारा। उसके बाद चौसा का युद्ध हुआ 1539, उसके बाद कनौज या फिर बिलग्राम 1540 और लास्ट में 1555 में सरहिंद का युद्ध। तो यानी सही आंसर यहाँ पे क्रम से देखें तो ऑप्शन बी होगा राइट आंसर। निम्नलिखित में से किस इतिहासकार ने शाहजहां के शासनकाल को मुगल काल का स्वर्ण युग कहा है? मुगल काल का स्वर्ण युग कहा है। तो यहाँ पे सही आंसर क्या बनेगा? मुगल काल का स्वर्ण युग कहा है किसने? A L Srivastava, A L Srivastava, option C. Mayur Sinhasan यानी तख्ते ताउस पर बैठने वाला अंतिम मुगल बादशाह कौन था? तख्ते ताउस का निर्माण किसने कराया था, जिसको मयूर सिंहासन कहा जाता है? शाहजहां ने कराया था। और अंतिम मुगल सम्राट इस पे कौन बैठे? तो मोहम्मद शाह रंगीला, जिनको रंगीला बादशाह के नाम से जाना जाता है, ऑप्शन बी। ठीक है, क्योंकि इन्हीं के समय में नादिर शाह का आक्रमण हुआ और वो तख्ते ताउस को अपने साथ ले गया। नेक्स्ट वन देखिए कि किस मुगल बादशाह को जिंदा पीर कहा जाता है? जिंदा पीर के नाम से किसे जाना गया? जिंदा पीर के नाम से औरंगजेब को जाना गया, ऑप्शन बी औरंगजेब। ध्यान रखेंगे जिंदा पीर जो है वो औरंगजेब को कहा गया, लेकिन न्याय की जंजीर के रूप में जहांगीर को जाना गया। ठीक है, अकबर के काल में महाभारत का फारसी अनुवाद किसके निर्देशन में हुआ था? तो रजनामा के नाम से हुआ था, फैजी के नेतृत्व में, फैजी के निर्देशन में, ऑप्शन डी। निम्नलिखित मुगल बादशाह बादशाहों में से किसने अपनी आत्मकथा फारसी में लिखी थी? किसने अपनी आत्मकथा फारसी में लिखी थी? तो जहांगीर ने, जहांगीर ने, ऑप्शन सी को टिक करेंगे। अच्छा, एक क्वेश्चन मैं आपसे पूछता हूँ, चलिए लास्ट में पूछूंगा, लास्ट में पूछूंगा, जो कि आज के इस वीडियो का आखिरी प्रश्न ये है कि कौन सा मकबरा द्वितीय ताजमहल कहलाता है? इसका राइट आंसर आपको नीचे कमेंट करके बताना। साथ ही साथ एक क्वेश्चन ये है, जैसे कि मैंने ऊपर में बताया था आपको क्वेश्चन की पुनः जजिया कर को औरंगजेब ने स्टार्ट किया था। ठीक है, अकबर ने 1564 ईस्वी में इसको समाप्त किया, लेकिन पुनः औरंगजेब ने जजिया कर को लगाया। तो जजिया कर को पुनः औरंगजेब ने कब स्टार्ट किया था, ये आप नीचे कमेंट करके बताएंगे। डेट क्या रहा होगा वो आपको बताना है। ठीक है, एक चीज़ तो ये क्वेश्चन हो गया। दूसरा क्वेश्चन हम ये आपसे पूछते हैं, पुरंदर की संधि हुई कब थी, ये आप नीचे कमेंट करके बताइएगा। और कल का होमवर्क की बात करें, दो क्वेश्चन आपको बताना और साथ ही साथ ये क्वेश्चन का राइट आंसर नीचे बताइए।
अब कल का HomeWork के लिए जो पेज नंबर मैंने आपको बताया था, एक बार फिर से बताता हूँ, तैंतीस से लेकर के छत्तीस तक आपको पढ़ करके आना है, ताकि आपका मॉडर्न हिस्ट्री नेक्स्ट डे से स्टार्ट होगा, ये आपका मध्यकालीन जो भारत है वो कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, तो बस आज के इस video में इतना ही। आशा करते हैं कि आप लोगों को आज का ये video अच्छा लगा होगा। video कैसा लगा नीचे कमेंट करके बताइए, अच्छा लगा तो लाइक करना है, दोस्तों के साथ शेयर करना है। और कल हमारे इस चैनल पे करीब एक घंटा प्लस की एक video आ रही है, आप उसको ज़रूर देख लीजिएगा, वो बहुत इंपॉर्टेंट है, चाहे कोई भी एग्जाम्स हो, वो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहने वाला है। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thanks for watching, keep watching, keep learning, have a good day.